मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel वैभवन। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद। नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 21 सितंबर के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत दो हज़ार छिहत्तर मास चल रहा है आश्विन का, तिथि कृष्ण पक्ष की सप्तमी की तिथि है, शनिवार का दिन है, नक्षत्र है रोहिणी, योग है सिद्धि और करण है वेष्टि। अगर व्रत पर्व और त्यौहार की बात करते हैं तो रोहिणी व्रत आज है और जो महालक्ष्मी व्रत चल रहा था, जिसे सोरहिया का व्रत कहते हैं, सोलह दिन वाला जो महालक्ष्मी का व्रत था, आज उसकी अंतिम तिथि है, आज वह समाप्त हो रहा है। तो आज जो है लोग महालक्ष्मी की पूजा आराधना बहुत विशेष रूप से करते हैं। तो ये बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए आपके उच्चाधिकारियों का सहयोग समय पर न मिलने के कारण आपको आज कुछ कार्यक्षेत्र में परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। वर्तमान समय में अधिकारों और शक्तियों का दुरुपयोग करने से आपको बचना चाहिए। ओम सर्वसिद्धि प्रदायकाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और घर आए हुए व्यक्ति को खाली हाथ विदा न करें। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आजीविका के पक्ष से आज का दिन आपके पक्ष में बनता दिखाई देता है। आज आपको समाज के प्रतिष्ठित और प्रभावशाली व्यक्तियों के संपर्क में आने का अवसर प्राप्त होगा, जिनके माध्यम से आपको बहुत अच्छी सहायता मिल सकती है। ओम सर्वसिद्धि प्रदाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और धैर्य किसी भी स्थिति में आप न खोएं। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए आपके जो नीचे काम करने वाले कर्मचारी हैं, जो आपके अधीनस्थ हैं, उनकी ओर से आज सहयोग में कमी की स्थिति आपके लिए बनेगी। आप स्वयं पर कार्यभार बढ़ने से कुछ आज परेशान और चिंतित हो सकते हैं। ओम सर्वप्रियाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और वाहन का प्रयोग बहुत तेज गति में आप न करें। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए नेतृत्व कार्यों की समीक्षा करना आपके लिए लाभकारी रहेगा। प्रशिक्षण प्राप्ति के अवसर प्राप्त हो सकते हैं। कार्यों में एकाग्रता और मनोबल की स्थिति आपके लिए बनी रहने वाली है। ओम सर्वतनयाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और किसी को पैसे उधार देने से आप बचें। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए आप धन का विनियोजन व्यवसाय के विस्तार के लिए कर सकते हैं। इस समय में आय का संचय करना आपके लिए सरल नहीं होगा। ओम समाहिताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और क्रोध करने से आप बचें। कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार के साथ बने हुए मतभेद के योग आपके स्वास्थ्य के अनुकूल नहीं रहने वाले हैं। इस वाद विवाद के चलते आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होंगे, बहुत तनाव आप लेंगे, जिसके चलते आपका स्वास्थ्य प्रभावित हो। ऐसे योग आपके लिए बन रहे हैं। स्वास्थ्य सुख का आपको थोड़ा सा नुकसान हो सकता है, तो अपने स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना होगा। ओम समस्त जगदाधराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए। मांसाहार और मद्यपान के सेवन तथा प्रयोग से आप बचें।
तुला राशि। तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए पारिवारिक संबंधों के लिहाज से देखा जाए तो स्थिति बहुत गंभीर बनी हुई है। अनेक क्षेत्रों में आपके मित्रों की ओर से सहयोग की कमी को आप अनुभव कर पाएंगे। ओम सच्चिदानंद विग्रहाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और भाई बंधु से आप वाद विवाद न करें। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार की ओर से किसी नए संबंध या आपके किसी नए मित्र का विरोध आपको झेलना पड़ सकता है। आपकी आजीविका के लिए उत्तम योग आज का दिन लेकर के आ रहा है। ओम श्री प्रतय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और तनाव लेने से आप बचें। धनुराशि। धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए व्यावसायिक पक्षों से अपने संबंधों में सुधार करने के लिए आज आपके लिए समय बहुत ही अनुकूल है। पिछले कुछ समय में आपके बिजनेस से रिलेटेड जो भी लोग थे, कोई बिजनेस पार्टनर था, किसी से आप लेन देन करते थे, उसके साथ आपके संबंध खराब हो गए थे, तनावपूर्ण हो गए थे। आज आप प्रयास करें तो अपने संबंधों को पुनः सुधार सकते हैं। ओम श्रीदाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और किसी भी स्थिति में आप निराश ना हो। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए दाम्पत्य जीवन की परेशानियों में कमी करने के लिए आपको अपने क्रोध पर नियंत्रण बनाए रखना होगा। जीवन साथी पर क्रोध और कठोरता के साथ व्यवहार करना उचित नहीं होगा। ओम श्री कराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और व्यर्थ की बातों में खुद को लगा करके अपना बहुमूल्य समय आप नष्ट बिल्कुल भी न करें। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आपके परिवार में कोई शुभ समारोह या उत्सव संपन्न हो सकता है, कोई मांगलिक कार्यक्रम आप आयोजित कर सकते हैं। परिवार में किसी नए सदस्य के प्रवेश की संभावनाएं इस दौरान बन रही हैं। ओम श्री कंठाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। परिवार की बात या सुझाव को आप अनदेखा बिल्कुल भी न करें। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यक्षेत्र में बढ़ोतरी हो सकती है। इसके फलस्वरूप कार्यभार बढ़ेगा। आय के उत्तम योग होने के कारण संचय में भी बढ़ोतरी के योग आपके लिए बन रहे हैं। ओम शूर्पकर्णाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और परिश्रम से पीछे ना हटें। तो दोस्तों ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करते हैं आज के महा उपाय के बारे में, जिसमें मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा का योग बहुत खराब बन रहा है, चंद्रमा अशुभ बन रहा है या चंद्रमा के ऊपर पाप ग्रहों की दृष्टि है, तो ऐसी स्थिति में चंद्र दोष के निवारण के लिए, अशुभ चंद्रमा की शांति के लिए आप क्या-क्या उपाय कर सकते हैं। दूषित चंद्रमा के लक्षण और उनसे जनित रोग। दूषित चंद्रमा, चंद्रमा कुंडली में खराब है, पीड़ित है, ये कैसे पता चले? तो हमारे जीवन में कुछ ऐसे लक्षण होते हैं जिनसे हम पता कर सकते हैं कि कोई भी ग्रह हमारे जीवन में कष्ट दे रहा है तो वो ग्रह कौन सा है। तो उन हर ग्रह के अपने अलग-अलग लक्षण होते हैं। तो इसी क्रम में हम लोग बात करते हैं कि चंद्रमा के पीड़ित होने का, दूषित होने का क्या लक्षण होता है और उसके लिए आपको क्या उपाय करना चाहिए।
चंद्रमा को सुख शांति का कारक माना गया और यही चंद्रमा जब उग्र रूप धारण कर लेता है तो प्रलयंकर रूप दिखाता है। चंद्रमा से ही मनुष्य का मन और समुद्र से उठने वाली लहरें दोनों का निर्धारण होता है। माता और चंद्र का संबंध भी बहुत गहरा होता है। अशुभ या पीड़ित चंद्रमा अगर आपकी कुंडली में है तो आपको ये ये कष्ट जरूर मिलेंगे, ध्यान से समझ लीजिए। मूत्र संबंधी रोग, पेशाब से रिलेटेड प्रॉब्लम, दिमागी खराबी, हाइपरटेंशन, हार्ट अटैक, मानसिक अवसाद यानी डिप्रेशन, व्यसन प्रेमी व्यक्ति नशे का प्रेमी हो सकता है, वो नशा कुछ भी हो सकता है, drink drinking habits, smoking habits या ड्रग्स वगैरह की हैबिट, नेत्र विकार, आंखों से संबंधित प्रॉब्लम, मधुमेह यानी शुगर, डायबिटीज जिसे हम कहते हैं, मिर्गी के दौरे आना, टीबी, निमोनिया, फेफड़े तथा वक्ष स्थल की बीमारियां आदि ये जो हैं चंद्रमा के प्रमुख लक्षणों में गिने जाते हैं। अब बात करते हैं कि चंद्रमा अगर कुंडली में पीड़ित है और इनमें से कोई भी लक्षण आपको अपने जीवन में मिल रहा है तो उससे बचने के लिए आप उपाय क्या करें। आ, सबसे पहला उपाय चंद्र दोष निवारण का है कि महादेव शिव की पूजा आराधना करनी चाहिए। चंद्र देवता को भगवान शिव ने अपने मस्तक पर धारण किया है चंद्र देवता को, तो इसलिए भगवान शिव की पूजा आराधना करने से चंद्रमा का दोष व्यक्ति को नहीं लगता है। ऐसे में महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना चाहिए, लघुरुद्र का प्रयोग करना चाहिए और नित्य प्रति जो है शिव पूजा करनी चाहिए। घर के आसपास कोई शिवलिंग हो तो वहां जाकर के मंदिर में आपको शिवलिंग पर दूध और जल चढ़ाना चाहिए। वहां नहीं जा सकते तो घर के पूजा स्थान में अगर आपने घर में शिवलिंग रखा है तो नियम से उनकी पूजा करें, और अगर शिवलिंग नहीं भी है तो भगवान शिव का ध्यान करके ओम नमः शिवाय, महामृत्युंजय मंत्र, इसके अलावा और भी बहुत सारे भगवान शिव के मंत्र और स्त्रोत हैं, शिव महिम्न आदि का प्रयोग आप कर सकते हैं। रात को पानी का बर्तन, किसी बर्तन में जल भर करके अपने सिर के पास रख करके सोएं और सुबह जो है आपको उस पानी को, उस जल को किसी ऐसी जगह डालना चाहिए, किसी ऐसे पेड़ में डालना चाहिए जिसकी पूजा ना होती हो, जैसे वो तुलसी का पौधा, पीपल का पौधा, नीम का पौधा, केले का पौधा ना हो। इसके अलावा कहीं किसी पौधे में आप डाल सकते हैं। शिवलिंग पर नियम से दूध चढ़ाएं और सफेद पुष्प चढ़ा करके अगर आप पूजा करते हैं, ओम नमः शिवाय का जाप करते हैं तो चंद्रमा के दोष में आपको काफी अच्छा लाभ मिलता है। सोमवार की तिथि में सुंदरकांड करना चाहिए। चंद्रमा के दोष निवारण के लिए सोमवार को सुंदरकांड, जनरली हम लोग मंगलवार और शनिवार बताते हैं, लेकिन चंद्र दोष निवारण के लिए सोमवार को सुंदरकांड का पाठ करें। पूर्णिमा व्रत करना चाहिए और पूर्णिमा व्रत के साथ साथ चंद्र मंत्र का विधिवत अनुष्ठान करना चाहिए और खुद नहीं कर सकते हैं तो करवा लेना चाहिए। ऐसे में चंद्रमा के वैदिक मंत्रों का जाप जो है उनचास हजार, कलयुगम चतुर्गुणम प्रोक्तम के अनुसार उनचास हजार यानी फोर्टी नाइन थाउजेंड चंद्रमा के वैदिक मंत्रों का जाप करा करके शांति कराना चमत्कारी रूप से प्रभाव देता है।
कर्क या वृषभ राशि के निर्बल चंद्रमा के लिए भगवती गौरी की पूजा आराधना बहुत ज्यादा चमत्कारी फल देती है। यदि चंद्रमा मेष राशि का या वृषभ राशि का हो तो ऐसे में देवी दुर्गा की पूजा आराधना करना चाहिए। मध्य बली चंद्रमा के लिए मां काली, दूषित या क्षीण चंद्रमा के लिए, कमजोर चंद्रमा के लिए मां चामुंडा देवी की आराधना करनी चाहिए। स्वास्थ्य एवं त्रिविध तापों के शमनार्थ महामृत्युंजय मंत्र का प्रयोग ऐसे में आपको बहुत अच्छा लाभ दे सकता है। निर्बल चंद्रमा शरीर में कैल्शियम की कमी को दर्शाता है, अतः खान पान में कैल्शियम की मात्रा बढ़ा देनी चाहिए। केतु के साथ चंद्रमा होने पर गणेश जी की पूजा आराधना विशेष रूप से की जानी चाहिए। दुर्गा सप्तशती का पाठ चंद्र सहित सभी ग्रहों की अनुकूलता एवं सर्वसिद्धिप्रद होता है। चावल, चांदी, दूध आदि का सोमवार के दिन दान करना चाहिए। मोती या चांदी धारण करना भी ऐसे में बहुत अच्छा लाभ देता है। माता और माता के समान महिलाएं जैसे सास, मौसी, मामी या और भी कोई अगर बुजुर्ग महिला आसपास हो, ताई, चाची, तो उनकी सेवा करना चाहिए, उनका आशीर्वाद लेना चाहिए। घर में कहीं भी गंदा पानी या कीचड़ इकट्ठा ना होने दें। पानी के सड़ने से चंद्रमा रुष्ट होता है। शिव चालीसा का नियमित रूप से पाठ करें अतः एक पंचमुखी रुद्राक्ष को पूजा स्थान पर स्थापित करके नियमित रूप से उनकी पूजा आराधना करें। दक्षिणावर्ती शंख की पूजा करें। ओम नमः शिवाय मंत्र का नियमित रूप से जाप करना चाहिए। सूर्यास्त के बाद आप स्वयं दूध कभी ना पिएं। यदि संतान प्राप्ति में चंद्रमा बाधक है तो वैदिक चंद्र शांति जो मैंने बताया चंद्रमा का उनचास हजार मंत्र जाप, तो ऐसे में वैदिक मंत्र शांति जो है बहुत ही शक्तिशाली उपाय है। और अगर संतान प्राप्ति में चंद्रमा बाधक बन रहा है तो चंद्रमा के मंत्र जाप करा करके शांति के अलावा फिर आपके पास ये छोटे-छोटे उपाय कोई काम नहीं करेंगे। वही आपके लिए सबसे बड़ा, सबसे पहला उपाय रहेगा। उसके बाद आप ये सारे छोटे-छोटे उपाय और टोटके करेंगे तो आपको फायदा मिलेगा। इसके अलावा चंद्रमा से संबंधित वस्तुओं का दान सोमवार को और नियमित रूप से सोमवार का व्रत अगर आप करेंगे तो कुंडली में अशुभ चंद्रमा की जो भी स्थिति रहेगी उससे आपको मुक्ति अवश्य मिलेगी। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि ये छोटे-छोटे उपाय और टोटके जो आपको मेरे YouTube channel पर प्राप्त होते हैं ये निश्चित ही पसंद आते होंगे। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। जय महाकाल। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के टाइमली अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे कोई भी वीडियो या आवश्यक जानकारी आपसे मिस ना हो पाए। धन्यवाद। मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना।
आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।